रिडियो हांजी 1674 रते हांजी टीवी देख रहे हैं सारे ही दर्श के अंदा स्वागत कर दें मैं आम रिंदर के दा एक वरी फिर थोड़ी खितमत दे विच चैंपियन्स आफ लाइफ दी महीनावार एपिसोड लेके हाजर हैं एस एपिसोड देविच बड़ी ही मज़ेदार और बड़ी ही प्रेड़ना दाये की जड़ी स्टोरी है उत्वड़ी लेके हाजर हुए है एक ओ प्रिवार जेस भीच प्रिवार दा मोखी वज्या निके बेड़ देविच कंदेशाए अठक महीने दे विच लगदा सी के शायदे रुड़ेगा ते रुड़ेगा चलेगा और अठ महीने दा ये बच्चा पोलियो दा शिकार होया और ये इस दे परिवार ने इस नो संबालन दे लई हर एक थरैपी दा सहारा लेंड दी कोशिश किती है और ये इलाज लगातार दस बारा साल चलिया है इमेजन करो अठ महीने तो लेकि दस बारा साल लगातार एक बच्चे नो ओस दी ओस बमारी तो नजात पाउंड दे लिक कर देने पूरी मशक्कत कर लिये और यो बच्चा है खास्त औरते पिंडा दीजिए तो आप अंगल कर दें जिसनो ट्राइसाइकल दानी सी पता जिसनो वीलचेर दानी सी पता जिसनो पिंडा तो बार हुंदे खेड मिल दानी सी पता जिसनो अलम्पिक दानी सी पता और एस अथलीट ने अपनियां दो मेलता पोलियो दा शिकार होन दो बावजूद भी और इस अथलीट ने पैरा अलम्पिक दे विच पावर लिफ्टिंग कर देयां पारत देवलों साल दो है और चार दी अलम्पिक खिड़ां दे विच ब्रॉंज मेडल हासल कीता है आओ गल कर देयां रिजंद्र सिंगर हैलो दे एस प्रेड़ना दायकी जीवन दी चेंपिन्स ओफ लाइफ दी एस अपिसोड देविच चेंपिन्स ओफ लाइफ देविच अपने अपने आप देविच एक बामिसाल है जिस दी हलकी जी गल करनी जरूर बनती है अक्सरा पाहज बच्चे नुँ जड़ा बैक्क्राउंड जी अपा देखिये सत्तर में देवेच, असी में देवेच, जा नबे में देवेच सेवन्टी, एटी जा नाइंटी देवेच आपा क्या लिए तो हमेशा ही सिख्या तो बन जे रखे जानदा सी, जा थोड़ा पड़ाया जानदा सी पर रजिंदर सिंग रहेलू दे जिन्दी की देवेच जहाने सी उन्हा दे माता पिता गरीब जरूर सन पर सोच तो भी हुने नी सन उन्हाने रिजंदर दी पड़ाई नू लगातार जारी रखिया शात्मी एठमी तक रिजंदर है जड़ा उपेंडपड़े नौमी दस मी है जड़ी उन्हाने पिंडों बाहर की ती 11 मी या थे बार मी दे विच उना नू कारबैट के सपोर्ट कीता है, ते प्राइविट रहके रिजेंदर सिंग रहेलू ने अपनी पढ़ाई ग्यारमी िपूरी कीती है इना ही पड़ाई वाड़े दिना देवेच एक इंसीडेंट होंदा इंसीडेंट बड़ा इंटरस्टिंग सी जेस्तों और जंदर नू लगया कि शायद उना दी जंदिगी देवेच एक एहोजी सपोर्ट आई जेसे नू लेके होड़ पासे इंडिविजल तोर देवेच इंडिपेंडेंडेंड तोर देवेच जा सकते सी सतमी अठमी तो स्कूल सी जड़ा ओपिंड़ी सी जेस्तों करके कदी रिजंदर नू महसूस नहीं होया होना दे दसन दे मतावक पर सानों ओची जरूर महसूस है और सतमी अठमी तो बाद जिदेंगी नाड़ दे पेंडे स्कूल जाना शुरू कीता ता ओस समय रिजंदर नू जाओना दे पिता जी जाओना दे ब्रदर चड़ के जा लेकिया हों दे सान और एक दिन पिता जी अ होना नू अपने करदे मूरे ता रहा पर एस सारे इंसिदेंट नू एक ड्राइंग टीचर ने है जड़ा ओ अबजरू की था और ड्राइंग टीचर ने उना स्कूल दे हेड मास्टर दे नालगाल करके गया कि मैं इस बच्चे नू ट्राइसाइकल देना चौन दी हैं और ट्राइसाइकल कि मैं अग्गे चलके जिंदर सिंग रहेलू दी जिंदगी रिवेच तब दीली लेख आया ओ भी किसा काफी सोना खैर जिंदर ने क्या आर्मी बार मी प्राइवेट तोर दे उते पास कर लई उस तो बाद ए चर्चा होन लगी कि होन अग्गे की है किसे ने किया कि आर एंपी डॉक्टर न लग जो किसे ने किया कि पेंड़ दी किसे दुकान ते लग जो किसे ने किया कि टाइपिंग सेख लो किसे ने किया अकाउंटिंग सेख लो जिंदर ने टाइपिंग भी सिखी जिंदर ने अकाउंटिंग भी सिखी पर ओ अपाहज होन देना जेडियां बंदिशांसां उस ते कारण उस किते नू अग्यता कनी लाके जा सकें पर क्योंकि जिंदर दी अपनी मेनत देनार जो हासल करना सी ओ इस तो भी वट आए बार्मी करन तो बाद सुरिंदर थोड़े टाइम ले कर बैठा पर इस टाइम दे विच उसने हर एक किता करन दी कोशिश की ती जिमेरी था नू पहला दस्या पर ओ कोई भी किता उससे ठीक नहीं बैठा उस तो बाद उसने अपने पर आदी दुकान दे जाना शुरू कर देत सी जो जिसना नाम सी सुरिंदर सिंग रणा आते वो पावर लिफ्टर सी रहेलू ने उसनो एक दिन पुछया कि मैंनू यार पार्चकन वारे कुछ नहीं पता तू मैंनू दास्ता सी के करदा की है तो उसने अकसर दकाना थे जे में कूर्शी दे बैठते हो तो उसने डेमो चक साकदा ता उना ने उना नू देखके किया उना दी शरीडी ग्रेडी बंदर सी अपाहज होना सी उसनो देखके किया कि ने रिजिंदर तेरे वाह से थोड़ा मुश्किल होईगा तो उस सैकल चक के तो पया फिर एकदम उस सुरिंदर सिंग राने दे दमाग दे विच दो किया कि रिजिंदर शाम नू ट्रेनिंग कर ना जामें, मैं तICIA मोथ ही पुत है मльा ना इस रिंदर सिंग राना ने रिजिंदर सिंग rayym na न किया कि तु शाम नो आजामें तेरी बेंच प्रेंस चेक कर दे हैं और ऐ टeर्य तर्णिग पॉइंट सी र्जिंदर सिंग rayym आम नू है जड़ा ओ ट्रेनिंग वाली साइड वाल रुख की ता ट्राइसाइकल ते पहुंचे जिमें ही ट्राइसाइकल ते पहुंचे ता उत्थे शुरिंदर सिंग राना पहुंचे आनी शी पर बाकी उना दे नाल दे प्रैक्टिस करन वाले जड़े होर खेडारी सान ओ थे मजूद सान ता उना ने देख्या कि तू एथे की करना है रुषिंदर सिंग रहे लू नू पहला स्वाल थी कि तू एथे के में ता उना ने कया कि मैंनू सुरिंदर सिंग राणे ने बलाया तो उन्हां कि शुरिंदर सिंह राणा चेंपियन बन्दा हो कदे प्रेक्टिस यांदा कदे नहीं आँदा पर तु एथे नहीं फिट बैठेंगा त्या इन्हें नों सुरिंदर सिंह राणा उत्वे पहुंचता तो उन्हां ने क्या कि नहीं नूं मैं ही बलाया इसनू चीओं कि शुखिया खी नहीं नूइंदे एन्दर सिंह नों फिता ता और उसंदी बैंच प्रेस लाई फिर उस तो बाद वजन पाणा शुरू कर दता करदे कर आंदे वे वे जन पाई गए ते रिजंदर सिंग्त रहेलू लगा तार ऋस नों चुकी गया जिदो बजन 35 किलो चक ले होगा नहीं करने नहीं 70 किलो बजन है जड़ा हो तू चक्या है और जेकर ऐस से ट्रेनिंग नू लगाता शीरियस होके जारी रखेंगा तब बिना शाक तू बहुत अग्ये तक जा सकता एक गल जिंदर सिंग रहेलू दे दिमाग दे विच टंक की है उसने मेनत नुजारी रखें रिजिंदर सिंग रहेलू ने राने नू किया कि मैं हर रोज आके थे प्रैक्टिस करनी चाना तो उनना ने किया कि आज आया कर और इस पूरे सिनारियो दे विच अजे तक कदी जिंदगी दे विच और अगे भी जड़ी गल तुसी देखोंगे कि रिजि जो पॉसिवली कर सकता है और उस तो बाद गर्मिया दा सीजन आया ता वेट लिफ्टर्स ने जा पॉवर लिफ्टर्स ने अपनी ट्रेनिंग बंद कर देती पर जिंदर सिंग रहेलू दे दिमाग देविच राने बलों कही गई गई ओ गल है जड़ी ओ चिंग दी रही ज जैसनों वसी नाम देता ओ ड्राइप प्रैक्टिस है जड़ी ओस मोटर दे उते भी चल दी रही लगानते सेरड के में बंदिशानों एक पासे रखता सब तो वड़ी एक्जामपल है जिंदर सिंग रहेलू दी अर्ली लाइफ देविच उदों जदों किसे भी पक्षों कि शेवी गेम दा उस दे कंप्रिडिशन दा कोई ज्यानना हो बेंद्ध में दे विच रिजिंदर सिंग रहेलू 97 किलोग्राम तो लेकर 100 किलोग्राम दी बंच प्रेस लाओन ने किसा पिंड़ दे विच रिजिंदर सिंग रहेलू मश्यूर हो गया सि क्योंकि यड़े पूर पिंडा तो बाहर लेके गया किला राइपूर दियां खेड़ना दे विच रिजंदर सिंग रहेलू नो पार्टी श्पिड कराया पिंड़ वाले ने फोर विल्डर कीता अतिनार दीनार पब्लिक प्लेस दे पहली बारी होया कि रिजंदर सिंग रहेलू ने 105 किलो ग्राम दी बेंच प्रेस लगाई होई पेंड दे विच वी कलब टूर्णामेंट कराया उस दे विच 110 किलो वजन चुकिया उनिस सौस्तान में दे विच ट्रांजिशन आदिया रिजंदर सिंग रहेलू दे विच जदो पहली बारी किसे अफीशल मुकाबले दे विच जादे ने 1997 में होई और इस पूरे पीरण दे विच उनिस सौस्तान में दी जदों पंगल कर दे हैं तब पच्ची किलो मीटर तक ट्राइस सैकल चला के भी रिजंदर सिंग रहेलू अपनी ट्रेनिंग थे जानदा रहा और इस पूरे क्राम दे विच कैप्टन प्यारा सिंग जो कोच ले ने उना दा बहुत वटा योगदान रहा इस मुकाबले दे विच इस पंजाब मीट दे विच रिजंदर ने 105 केजी दा स्टार्ट लेया और 105 तो बाद 115 दी लिफ्ट लाई रिजंदर नूं मैडल नहीं मिला पामे उसने सब तों जादा बजन जख्या उसनों के ट्रॉफी की हुंदेने उस दी पनक नहीं सी उस दी नॉलज नहीं सी और इस ते कारण रिजंदर एस मुकाबले दे विच मैडल तो खुझा पर अपने हौंसले तो नहीं खुझा फिर उस तो बाद अगले साल उनी सो अठान में दे विच नेशनल हो रही सी थे नॉर्थ इंडिया दी चैंपियंशिप सी उथे एक सो पच्ची केजी लिफ्ट है जड़ी ओ अरजिंदर सिंग रहेलू दे वलो बेंच प्रेस दी विच लगाई है और उथे वी उनना नू लगगा कि मैं कुछ खास कर सकना क्योंकि एस पूरी नेशनल देविच कोई भी खडा ली उनना दे एक वरी फेर रूल्स ना समझन दे कारण जिंदर सिंग रहेलू मैडल दो खुझ गया और ओ टाइम सी इंडिया दे विच जड़े पैरा अथलीट्स दी डिवल्मेंट हो रही सी पैरा अथलीट बॉडी दी डिवल्मेंट हो रही सी अथे इस डिवल्मेंट दे विच एस ट दे विच नागपूर दे विच नैशनल एकवरी फेर होई है इस दे विच पंजा के लोग रामबर्ग दे विच रिजिंदर सिंग रहेलू ने एक सौ पजा के जिती लिफ्ट लाई है जमें ही वो पोडियम तो था लिफ्ट लगा कि ता ओस नों कहा गया कि किसे व्यक्ती बिच रहेलू नों के पाजी था नों ओ सर बुला रहे ने ओ सर जो के एक बहुत बड़ाटा नहीं पॉइंट रहें रहें रिजिंदर सिंग रहेलू दे जिंदीगी दिविच और उस अपरचुंटी तो जिस तो जिस दे रहेलू पाज इसो का सी कि मैं एस सक्ष ने आकर और भी किसा एस स्टोरी दे विच चके चलके जरूर दसांगे ता उन्हा ने किया कि मैं उन्हा तक रुड़ के गया बिना शाक उथे ट्राइस सैकल नहीं सी जा सकता जा वील्चेर एकसेस हो थे नहीं सी ता और रुड़ के गया जिमें इसी हैंडी कैप्स नों देख देए ता उथे एक व्यक्ति मिले है जिसना नाम सी विजे मनीशवर जो के पैरा अलम्पियन दे प्रेजिडेंट सन इंडियन बॉड़ी देता हुना ने किया कि अगले महीने है जिड़ी जुलाई देवेचे मलेशिया देवेचे वर्ल्ड चेंपियंशेप हो रही है ता कि की नो खोद चलना पेड़ा सी और इत्हे मौकाई सेगा के ओस्ते नाल खड़न वाले जड़े व्यक्ति संग ओस्ते नाल असल देवेचे खड़न गे जने जिन्दर सिंग रहेलू नो पेंड़ देवेचे मिशहूर होन देवेचे नाल कई एनराइस देवलों भी है जड़ा ओ उना ने आके रिजन्दर सिंग रहेलू नो किया सी के कदे लोड होई ता दसी और ऐस समय जदो उना दे कुड़ों साठ पैंट या रुपया मंगले अगया सी क्योंकि बाडी रेकोगनाईज नहीं सी ता उना दे दमाग देवेचे सब तो पहला ख्याल उना दाया आया आते समय उना दे पेंड़ देवेच संस्था भी बढ़ी होई है जसता नाम है संभव और एहो जए जड़ी असंभव इंसिजेंट्स ने एहो जड़ी असंभव कामने उना नों संभव दी मदद देनार भी है जड़ा ओ तो रहा गया अगे जंदर सिंग रहेलू ने दस्या के ज स्वन सिंग जफर होना ने उना दी ओस वेले माएक तोर देवते काफी जड़ी अस सहाइता कीती है अते उना ने किया कि रिजंदर तू पैसे दी स्ट्रेस ना लए तू अपनी हाँ कर पर इस तो पहल ना दी जड़ी किस से सान ओ एक जरूर स्ट्रेस दा हिस्सासी जदो र रख रपये तक दी सेक्योर्टी दी मांग भी किती जान दी रही है अते नाल दी नाल तेनवा सेलेक्शन होनते बावजुद भी उना नू लेके नहीं गए क्योंकि खर्चा नी सी एफोर्ड कर सकते पर विजे मरीश्वर उना दी जिंदगी देवेच एक नमा बंदा सी एक एक मुलाकात ही हुई सी ओभी कुछ मिनट दी और जिंदर सिंग रहेलू दे मतावक क्योंना दे जिकीन करना बड़ा मुशकल सी अते प्लैन दे मतावकर जिंदर सिंग रहेलू ने पहला ही नागपुर्तों हजूर साथ यां ठेकर्स ने जड़ियां ओबुक करवाईयां सा अधे ओ अपना पासपोर्ट दिते बिना विजे मनीश्वर नो अपना पासपोर्ट दिते बिना ट्रेन दे बच जाके बैठके कि चलो हजूर साथ मता टेके ते बापस पिंद वाल फेरी पामागे पर विजे मनीश्वर ने उना दे बारे पता कीता कि रिजिंदर सिंग रह रहेलू नो लब के उन्हानों वो लेटर दिती जिस्ते वेचे लिख ऐसी के तूँ टीम देविच स्लेक्ट हो चुका आते वर्ल्ड चेम्पेंशिप दे लिए जा रहे हैं आते ए तेरा सेलेक्शिन लेटर है उसे दरम्यान ही एशियन चेम्पेंशिप 17 अगस्त 212 दिली दे वेचे 155 दिलिफ्ट लगा की गोल्ड मेंडल है जड़ा ओ रिजंदर सिंग रहेलू ने जिते हैं जो मलेशिया दे वेचे चेम्पेंशिप होई सी वर्ल लेबल दे उथे रिजंदर सिंग रहेलू दी सतमी प्लेस पे इसी 102 किलो दी लिफ्ट है रिजंदर सिंग रहेलू दे वलो इथे लगाई गया सी पर एसे नार जड़ा टर्निंग पॉंट एक होर सी एसे नार जिंदर सिंग रहेलू एथन्स अलम्पिक साल दो है चार दे विचे जो होनी है सान पैर अलम्पिक उना वास्ते क्वालिफाई का चुका सी एथन्स अलम्पिक दे लेवी रिजंदर सिंग रहेलू दा रेंट सेंट आजाऊना दे हवाई से सफर सी उना दा खर्चा जड़ा ओ चुक्या गया पर अरली दिना दे विचे वो सारा कुछ ऐसे संस्ता जा पिंड दे सहयोगी सजणाने है जड़ा ओ जरूर साथ देता एस पूरे सफर दे विचे रिजं जिंदर सिंग रहेलू पूरी तरह खड़े उतरी और पारदी चोड़ी पैरा अलंपिक ने थे हास दे विच ब्रॉंज मेडल है जड़ा हासल कीता किड़े मानवाली गाला है और अकसर डिसेवल जड़े अथलीट्स होंदेने जा डिसेवल जड़े व्रक्ती होंदेने उना तरह तरह दे वित्करे दा जिड़ा शिकार होना पंदा उना वित्करे अनू उना खास तौर थे असी कहले अपनी परवारक पिटपू में जिस दे विच गरीबी एक बहुत बटा मेना हुंदी है उस मेनी नू एक पासे राके और उस नार नार अपने हां पकी वर्तारे और अपने आसपास दे हां पकी दोस्तां दी चंगियां सलाहां लेकी जो कर दिखाया ओपने आप दे विच पार दी दिहास दे विच सिनेरे अकरां दे विच लिख लिख जा चुका और इसे ही सफलता दे लई जिंदर सिंग रहे दियों अरजना आवार्ड भी देता गया मेडल दी बदौलत दो हैं आठ दी हैं बेजिंग पैर अलम्पिक्स दे विच रिजिंदर सिंग रहे लूनों पारत दे लेई चंडा बरतार होन ता मान वी हासल होयां खेर इस तो बाद नौकरी दे लेई विर जिंदर सिंग रहे लूनों काफी मेशक्त करनी पर अंतर दे विच्छ सफलता जरूर हाथ लगी हो उस दे विच्छ कई अपीलां ते दलीलां भी जरूर चली हैं सीम लेवल तो पूरसेस नो मंजूरी मिलन तो बाद भी तिन साल लगे नौकरी तक पहुंचते हैं पहुंचते हैं आज दी डेट दी जदो अपागल कर दी हैं तो स्पोर्ट्स अथार्टी आफ इंडिया दी जड़ा गुजरात दे विच्छ सेंटर है उथे पैरा अलम्पियन अथलीट्स नो है टेड़ा ओ ट्रेनिंग दे रहे ने तो उन्हा दे शगिर्द ने जड़े ओ भी पारतवास जिन्दर सिंग रहे लू दी एक कहानी बड़ी खास है और इस कहानी दे वेच्छ किमे उनना दे आस पास दे विक्तिया ने उनननौ नहा नें कीती उनननौ हला शेरी देती और एक बड़ी एहम कार्ला है खास तरच तो अपने बच्चे आधि भी गल कर दे आसी ते कमे उनन नो हला शेरी देनी है जे कोड़ो पॉजिटिव कम करना चौंदे ने ए इर जिंदर दी पूरी जिंदगी दी एक एक एक्जामपल है जिंदर सिंग रहे लू दे माबापनू भी सलाम जिना ने अपने बच्चे नू पढ़ाया भी उस दे अपाहज होना उस दी पढ़ाय दे विच कदी भी कोई मुश्कल आवे ओ उसनू महसूस नहीं होन देती सुरिंदर सिंग राणे दी उस सलानू सलाम जेस दी सला दे नाल आज जिंदर सिंग रहेलू पारद दा पैरा अलंपियन पॉवर लिफ्टर है वभी मेडल जेतु रिजंदर सिंग रहेलू ने शरीरियक हते मानसिक रूपते हैं वीच समनय या मुश्क्लानू डटके चलेयां अज रिजिंदर दे कर दोती आने वो भी खेटा दे विच नाम ना खट रही आने और इस पूरी कहाणी दे विच रिजिंदर सिंग रहेलू ने जो सिस्टम सी उसनू सिर्फ चैलेंज ही ने कीता उसनू बदले आवी है और अपाहज सोच तो होना वक्री कल है शरीरिक रूपते होते हैं अपाहज होना दे बाब जूद भी किमें तुसी सफलता मा जुम सक देओ उस ती जीन दी जागती मिसाल है जिंदर सिंग रहेलू आओ जान तो पहला उना दा मेसेंज भी है जड़ा ओ थोड़े रूब हलो दोस्तों सात्स्रीकाल मैर्ज लिंदर सेंगरे हिलू अंडियन पर आपावल ऑट्टर呼ं दोस्तों अक्सर आपान हाँ हांची टीवी ते ते रैडियो हांची ते वरकवक अते महान सक्षिय तानों मेलदे रहन्या सवन्या आते उनादी जन्दगी ये संगार्षतों प् मुख्या मिन्या मेल हांजी टीवी ते रेडियो हांजी दी सारी टीम दा तनवाद गरणां दोस्तों कि संगारश ही जंदगी है संगारश्तों बिना जिंदगी नहीं जी जा सकती मैं अपनी जंदगी दे कोज पल कोज संगारश्तों दोस्तों अठनामी नदीव मर्दे वैची मैंने पोली हो गया सी कि मैं अपने आप वेट दे होत्ते मंजे दे होत्ते पासावी निसी पढ़ सागवां कुछ लोग काना ता मनना एसी कि एद्दा दी जंदगी नानों ता प्रमातमा एनू अपने कोज ही बला लगे सी पर मेरी ममी डैडी दे होसले यजबे ते हिम्मत सदका आज मैं इस लेवल तक पांच्या दोस्तों 23 साल दी उमर तक मैं क्रॉलिंग करके ही अपने सारे काम कर दा सी क्योंकि मेरे कोड वील्चर नहीं सी ना ता मैंनू वील्चर दी नौलेज सी ते ना यह उनू ख्रीद्ण वास्ते पैसे जदो मेरी पहले वार पंजाब टीम देवे सेलेक्शन होई अते नेशनल चेंपियन चेप दे वास्ते टीम दे ना गरवानना होना सी ता मिन्न इस चीज़ दा अंदाजा नहीं सी कि मैंनू अग्ये जाके मुश्कल आ साग दिया जदो असी पट्याले तों टीम सारी अरवानना हुई स्टेशन दे एंटर्स तों लेके प्लेटफर्म तक जदो मैं क्रॉलिंग की थी तो मैंनू मैसूस होया कि थोड़ा मुश्कल हो सकता पर मन देविच्च जवासी विश्वासी हिमसी कि मैं गोल्ड मेडल लेंड जा रहा हूँ कोई प्रवा नहीं की थी पर जदो दिल्ली जाके स्टेशन चेंज करना सी ट्रेंच चेंज करने सी एक नंबर प्लेटफर्म तों बारा नंबर प्लेटफर्म तक जाना प्याहां प्रॉलिंग करके रड़के मेरी हत्तां थी पहरां देविच्च शाले पहरें से कि मेरे साथी प्लेरा ने काफी साथ है था कुछ समय था में नुहना ने मोटे आदे भी चक्या पर मेरे हाथ एन्नेक इंजड हो गया सी कि मेनू नैशनल चैंपियंशेफ देवेच जाके पार चपन देवेची मश्कल आ रहे पार अंदर दा कॉंफिडेंस बिश्वाश ते गोल्ड मेडल जित्या ते नेशनल चैंपियंट बने या यह मेरी जंदगी दा पहला नेशनल टूर्नमेंट सी और जदों ओ मैडल में जित्या ते मिन्नू सारे अपने जेडी वी रास्ते दी तकलीव सी उपल होई पर कहारा के मैं सोचा कि जिंदगी तकर यहां चलेगी क्योंकि मश्रवार नेशनल जाना जांडर अशनल जाना पहका पर उस समय मैं इस कावल नहीं सी कि मैं वील्चर ले सकाँ क्योंकि मेरे जो पता जी सी डैड सी वह बज़े द्या काम करते सी देहां शादियां देच उन्हां ने में नू पढ़ाया लिखाया और गेम देच पाया पर हैंटु माउथ दोस्तों मैं फैवरिकेटर दे कोड़ों बैठके खोद वील्चर डिजाइन कीती बनाई और वो जो गाडू वील्चर जेनु आपके सक देयां बड़ी अजीब अगरीव वील्चर मेरे नाल एथिन्स पेरालंपिक तक रही एथिन्स पेरालंपिक दिहासिक ब्राउंज मैडल जिड़ा के वील्चर देवते हों दे वाव्यूद मैं जित्या ओ इंडिया दा पहला मैडल सी ओ ओ मैडल लैंड वास्ते मैंनों काफी संकार्ष करना प्या इता प्रसंदी लोड़नी है पर मैं गलब करें सी वील्चर दीके वील्चर एनी अजी दोस्तों जंदगी देवेच मुश्कला आउंदिया नहीं आया वातावरन कदी अनुकूल नहीं होंदा हलात कदी अनुकूल नहीं होंदे सानु चेड़े हलात है उना हलाता वेच रहके ही अग्ये बनना पहला संगार्ष करके यंग जतनी बन दिया और मैंनू लगता है कि अगर अपा संगार्ष कर दे़ेऊं कोई भी संगार्ष करता है तो जंदगी देदान नहीं कोई जंग निया या कोई भी गोड़ दोन्हीं डार्गेट दोन्हें और तोस्तो मेरा वाक्यार दल्पाँ इक के माक्सर सी के जन्दगी नूं में शंगास दे तौरते लो एक चैलेंज दे तौरते लो तुनी आद कोई भी मिकाम आसल का सकते हैज इना शारता निना एक बार फिर हांजी टीवी ते रेडियो हंजी दी सारी टीम दा मैं तानवाज करना है स्वेसांजी रिजिंदर सिंग रहेलू जिना दी अपा स्टोरी है जड़ी जड़ी जना दा मैसेज है जड़ा ओ थोड़ तक सी संजा कीता लाजवाब लू कंडे खड़े करन वाली स्टोरी जिन्दर सिंग रहेलू दी असी थोड़े तक लेके हासर होएं है चेंपियन्स ओफ लाइफ दी ऐसे एपिसोड देवारे अपना फीड़वेक साथे तक जरूर पहुंचता करना इन्फो एड़ दरिट हांची डाट कॉम डाट एउ देटे जा सानू फेस्बुक देटे जा सारी यूट्यूब चैनल देटे भी जाके तुसी कोई भी कॉमेंट है जरूर कर सकते हो अगले मेहने फिर ऐसे ही दरा एक नमा खिडारी एक नमा चेंपियन लेके चैंपियन्स आफ लाइफ दी छेमी अपिसोड लेके हाजर हो मांगे ताट तक दिली देव जाज़त तन्वा सारेंदा प्यार परी सत्चिरियका